नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं Bihar की अब तक की बड़ी खबरों को। Bihar में पांच और मेडिकल कॉलेज अस्पतालों में जल्द ही लगाई जाएगी RT PCR machine. Bihar में Covid-19 के बेलगाम बढ़ रहे मामलों को देखते हुए Bihar के पांच अन्य अस्पतालों में RT PCR जांच मशीन लगाने की योजना बनाई जा रही है, जिसके लिए राज्य में हर दिन एक लाख से अधिक Covid-19 जांच के लक्ष्य को पूरा किया जा सकेगा। स्वास्थ्य मंत्री Mangal Pandey ने बताया है कि स्वास्थ्य विभाग ने कर्पूरी ठाकुर मेडिकल कॉलेज अस्पताल मधेपुरा, नालंदा मेडिकल कॉलेज अस्पताल पटना, जवाहरलाल नेहरू मेडिकल कॉलेज अस्पताल भागलपुर राजकीय मेडिकल कॉलेज अस्पताल बेतिया और पावापुरी मेडिकल कॉलेज अस्पताल नालंदा में RT PCR machine लगाने का निर्णय लिया है। उन्होंने कहा कि इस मशीन की आपूर्ति को लेकर केंद्र से अनुरोध भी किया गया है। इसके साथ ही राज्य सरकार ने केंद्र सरकार को कोबास अड़तीस सौ मशीन भी उपलब्ध कराने का अनुरोध किया है। Covid-19 इलाज के लिए सरकार रेट लिस्ट करेगी जारी। Covid-19 का इलाज के लिए प्राइवेट अस्पतालों की मनमानी अब जल्द ही खत्म होने वाली है। सरकार इसके लिए सरकारी रेट लिस्ट जारी करने की तैयारी में जुट गई है। इसके लिए Covid-19 मरीज और निजी अस्पताल में इलाज अधिकतम हर दिन पंद्रह से बीस हजार के बीच तय करने का विचार किया जा रहा है, जिसके बाद अब जांच का खर्च परिजनों की तरफ से देने की बात कही जा रही है और अस्पताल का रेट यानी कि डॉक्टर आदि की दर फिक्स होगी। इसमें सामान्य बेड पर रहने वाले मरीज एक दिन का अधिकतम पांच हजार, आईसीयू में दस हजार, वेंटिलेटर पर आने वाले मरीज से पंद्रह से बीस हजार के बीच लिया जा सकेगा। इसके बाद भी अगर कोई प्राइवेट अस्पताल मरीजों से वसूली करता है तो मरीजों के परिजन जिला निबंधन एवं परामर्श केंद्र के कंट्रोल रूम के नंबर पर इसकी शिकायत कर सकते हैं। यानी कि साफ तौर पर अब कोई भी निजी अस्पताल मनमाने ढंग से किसी से भी फीस नहीं ले पाएंगे। नियोजित शिक्षकों के लिए राज्य सरकार ने जारी की राशि। लंबे समय से वेतन का इंतजार कर रहे शिक्षकों को सरकार ने राहत दी है। लंबे समय से उनके वेतन का भुगतान नहीं हो रहा था। शिक्षक संघ की ओर से लगातार वेतन भुगतान को लेकर मांग भी की जा रही थी, जिसके बाद अब प्रदेश के शिक्षकों के लिए राज्य सरकार ने राशि जारी कर दी है, जिसके परिणाम स्वरूप जल्द ही उन्हें वेतन मिल जाएंगे। सरकार ने प्राथमिक व मध्य विद्यालयों में कार्यरत छियासठ हजार एक सौ चार पंचायतों और प्रखंड सहित विभिन्न प्रारंभिक नियोजित शिक्षकों के वेतन के लिए सात अरब चौवालीस करोड़ अंठावन लाख तिरानवे हजार जारी कर दिया है, जिसके परिणाम स्वरूप प्रदेश में कुल तीन लाख तेईस हजार नियोजित शिक्षकों में से छियासठ हजार एक सौ चार नगर प्रखंड और पंचायत शिक्षकों का वेतन भुगतान राज्य सरकार की नीति से होता है, जबकि शेष शिक्षकों के वेतन का भुगतान समग्र शिक्षा अभियान की राशि से किया जाता है। STET के सैंतीस हजार चार सौ चालीस सीटों के लिए डेढ़ सौ अंक की होगी परीक्षा। Bihar Board ने माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी STET 2019 की पुनः परीक्षा के लिए दिशा निर्देश जारी कर दिए हैं, जिसके अनुसार इस पात्रता परीक्षा में पूछे जाने वाले प्रश्न बहुवैकल्पिक रखे जाएंगे। हर एक प्रश्न के चार विकल्प दिए जाएंगे। प्रत्येक प्रश्न एक अंक का होगा। इस परीक्षा में नेगेटिव मार्किंग का विकल्प नहीं दिया गया है। पेपर एक में पूछे जाने वाले प्रश्नों में सौ अंक विषय वस्तु में होंगे और पचास अंक शिक्षण एवं अन्य दक्षताओं पर आधारित होंगे। इस प्रकार पेपर एक में कुल डेढ़ सौ अंक का होगा। पेपर दो में पूछे जाने वाले प्रश्न में सौ अंक विषय वस्तु के होंगे, पचास अंक शिक्षण कला और अन्य दक्षता पर आधारित होंगे। पेपर डेढ़ सौ का आयोजन करवाया जाएगा। साथ ही साथ पेपर दो में कंप्यूटर साइंस विषय के लिए भी परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। आपको बता दें STET दो उन्नीस की पुनः परीक्षा 9 से 21 सितंबर के बीच आयोजित की जाएगी। Bihar में जान गंवाने वाले कोविड 19 वॉरियर्स के आश्रितों को 15 अगस्त तक मिलेगा मुआवजा। कोविड 19 से संक्रमित होकर जान गंवाने वाले डॉक्टर और सामान्य मरीजों के परिजनों को मुआवजे की राशि का भुगतान जल्द से जल्द करने का आदेश जारी कर दिया गया है। स्वास्थ्य विभाग ने प्रभावितों को मुआवजा की राशि के भुगतान की प्रक्रिया को प्राथमिकता सूची में शामिल करने की बात कही है, जिसमें जान गंवाने वालों के परिजनों को तत्काल आर्थिक सहायता दी जा सके। विभाग के प्रधान सचिव प्रत्यय अमृत इस बात की जानकारी दी है और बताया है कि इस विभाग को दिशा में सख्ती से कदम उठाए। पंद्रह अगस्त तक सभी लंबित भुगतान की प्रक्रिया पूरी कर ली जाए। मिली जानकारी के अनुसार अब कोविड 19 संक्रमित जान गंवाने वाले डॉक्टर के परिजनों को केंद्र के निर्णय के अनुरूप 50 लाख रुपए और अन्य संक्रमित जान गंवाने वाले मरीजों के परिजनों को मुख्यमंत्री राहत कोष से 4 लाख का भुगतान किया जाएगा। इकतीस अगस्त हाईकोर्ट में अब होगी वर्चुअल सुनवाई। हाईकोर्ट में अब 31 अगस्त तक वर्चुअल तौर पर सुनवाई की जाएगी। मिली जानकारी के अनुसार कोविड 19 के बढ़ते प्रभाव को देखते हुए 31 अगस्त तक वर्चुअल कोर्ट के जरिए मामले की सुनवाई करने की तैयारी की जा रही है। मिली जानकारी के अनुसार पटना हाईकोर्ट के सभी अधिवक्ता संघों के पदाधिकारी, Bihar स्टेट बार काउंसिल के चेयरमैन ललित किशोर समेत केंद्र सरकार के एडिशनल सॉलिसिटर जनरल और पूर्व महाधिवक्ता पी के शाही के अनुरोध पर हाईकोर्ट की फुल बेंच ने एक आदेश पदक वर्चुअल कोर्ट चलाने का आदेश जारी किया है। इस पूरे मामले में हाईकोर्ट की फुल बेंच ने सुनवाई की है, जिसमें मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति संजय और साथ ही साथ न्यायमूर्ति दिनेश कुमार सिंह और न्यायमूर्ति हेमंत कुमार श्रीवास्तव की पूर्ण बैठक ने 23 अगस्त तक वर्चुअल कोर्ट के माध्यम से सुनवाई करने का आदेश दिया था, जिसके बाद इसे बढ़ाकर 31 अगस्त कर दिया गया है। इस मामले पर अगली सुनवाई 2 सितंबर को रखी गई है। Bihar के हर प्रखंड में जीविका दीदियों की नर्सरी को खोलने की हो रही है तैयारी। इस साल Jeevika दीदियों के लिए नर्सरी खोले जाने की तैयारी हो रही है। पहले चरण में सभी प्रखंडों में नर्सरी में कम से कम बीस हजार पौधे तैयार किए जाएंगे। इन पौधों की बिक्री भी सुनिश्चित की जाएगी। यह तैयारी सभी पौधों की खरीदारी सरकार अपनी तरफ से करेगी। वन एवं पर्यावरण विभाग उनकी खरीद की गारंटी करेगा। सरकार की मंशा है कि अन्य राज्यों के पौधारोपण के लिए पौधे नहीं खरीदे जाएंगे। राज्य के अंदर पौधे शालाओं और फिर जीविका दीदियों को नर्सरी से खरीदे जाएंगे। इसी की तैयारी के तहत नर्सरी खोलने की योजना बनाई गई है। खास बात यह है कि सभी पौधे खरीद कर सीधे खाते में पैसे भेजे जाएंगे। सभी नर्सरी का नाम दीदी की नर्सरी रखा जाएगा। सरकार की योजना है कि पौधे की बिक्री से ग्रामीण क्षेत्र की महिलाओं को आर्थिक रूप से मजबूत बनाने का मौका मिले। राज्य के सभी एक सौ अंठानवे नर्सरी जीविका दीदियां चला रही हैं। नौ विभाग वाला सुपर स्पेशलिटी अस्पताल अठारह महीनों में बनकर हो जाएगा तैयार। Bihar में स्वास्थ्य व्यवस्था को दुरुस्त करने की तैयारी हो रही है, जिसके तहत पीएमसीएच में करीब दो सौ करोड़ की लागत से बनने वाले सुपर स्पेशलिटी अस्पताल का निर्माण कार्य बुधवार से शुरू हो गया है। अठारह महीने से अस्पताल बनकर ये तैयार हो जाएगा। प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा योजना फेज चार के तहत इसका निर्माण हो रहा है। इस परियोजना का शिलान्यास मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और केंद्रीय मंत्री जेपी नड्डा ने किया था। एक सौ साठ बेड वाले अस्पताल में करीब नौ सुपर स्पेशलिटी प्रभाव बनाया गया है। इसमें neurology, neurosurgery, urology, nephrology, endocrinology, radiotherapy और गैस्ट्रो एंटेरोलॉजी विभाग शामिल है, जिसकी शुरुआत प्राचार्य डॉक्टर विद्यापति चौधरी और अधीक्षक डॉक्टर कमलकांत ने नारियल फोड़कर की थी। मौके पर सीडब्ल्यूडी के executive engineer Chandan Kumar, OSD doctor Kumar Arun भी मौजूद थे।
बाढ़ प्रभावितों ने कुशेश्वर स्थान के विधायक शशि भूषण हजारी को बनाया बंधक। बाढ़ से परेशान लोग और सरकार की तरफ से पर्याप्त मदद मुहैया नहीं करवाए जाने के कारण नाराज लोगों ने बीते दिन कुशेश्वर स्थान से विधायक शशि भूषण हजारी को बंधक बना लिया। Bihar में बाढ़ और Covid-19 का प्रभाव लगातार बढ़ता जा रहा है। अब तक सत्तर लाख से ज्यादा आबादी बाढ़ से प्रभावित हो चुकी है। वहीं लोगों का गुस्सा भी साफ तौर पर अब नेताओं पर देखने को मिल रहा है। मिली जानकारी के अनुसार दरभंगा के कुशेश्वर स्थान क्षेत्र के ब्रह्मपुर पंचायत में स्थानीय विधायक शशि भूषण हजारी को वहां के जनता ने बंधक बना लिया था। जनता की तरफ से हाथों में पोस्टर बैनर लेकर घूमने वाले विधायक वापस जाओ के नारे लगा रहे थे। कुछ दिनों पहले ही भी विधायक शशिभूषण हजारी को लोगों ने विरोध किया था, जिसका सामना उन्हें करना पड़ा था। जिसके साथ ही उनका कहना था कि पिछले दस साल में क्षेत्र के विधायक रहने के बाद भी शशिभूषण हजारी ने कोई काम नहीं किया है। फैक्ट्री मालिक और बिल्डर अब टिकट भेजकर श्रमिकों को बुला रहे हैं वापस। Covid-19 के बढ़ते प्रभाव के कारण जहां सभी श्रमिकों को फैक्ट्री मालिकों ने वापस भेज दिया था, वहीं अब सभी देश के बड़े शहर में फैक्ट्रियां खोल दी गई है, लेकिन अब श्रमिक वापस लौटना नहीं चाह रहे हैं, जिसकी वजह से काम काफी ज्यादा बाधित हो रहा है। इसलिए अब फैक्ट्री मालिक, बिल्डर और दूसरे नियुक्त करने वाले कौशल मजदूरों को फ्लाइट का टिकट भेजकर बुलाने का काम शुरू कर रहे हैं। इसके साथ ही उनके परिवार के खर्च के लिए दो तीन महीने का एडवांस भी देने को तैयार है। पटना से चेन्नई, बेंगलुरु, हैदराबाद, अहमदाबाद जाने वाली फ्लाइट में सत्तर से अस्सी फीसदी श्रमिक रवाना हो रहे हैं। पटना एयरपोर्ट पर इन दिनों Bihar मजदूरों का पता रहता है, जिसके तहत दोपहर में तो नजारा देखने लायक होता है, जहां पर बस स्टैंड और रेलवे स्टेशन जैसी भीड़ अब एयरपोर्ट पर साफ तौर पर देखने को मिलती है, जिस एयरलाइंस कंपनियों को भी काफी ज्यादा फायदा हो रहा है। Bihar विधानसभा चुनाव के तहत गोहिल ने दी कांग्रेसियों को चुप रहने की नसीहत। आगामी विधानसभा चुनाव को ध्यान में रखते हुए साथ ही सीट बंटवारे को लेकर कांग्रेस के Bihar प्रभारी शक्ति सिंह गोहिल ने बीते दिन वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से पार्टी के नेताओं को महागठबंधन और सीट के बंटवारे को लेकर फिलहाल शांत रहने की नसीहत दी है, जिसके तहत उन्होंने कहा है कि कांग्रेस कितनी सीटों पर चुनावी मैदान में उतरेगी और कौन साथ रहेगा, इसे लेकर कई तरह की अफवाहें चल रही है। अभी कुछ भी तय नहीं है। सभी पार्टी कार्यकर्ता से अनुरोध है कि बयानबाजी करने से बचे। गौर करने की बात यह है कि गोहिल का यह बयान पार्टी विधानमंडल दल के नेता सदानंद सिंह के बयान के बाद आया है, जिसमें उन्होंने अस्सी सीटों पर चुनावी मैदान में उतरने का दावा किया था। गोहिल का कहना है कि Bihar में लोग Covid-19 और बाढ़ से परेशान है, मगर भाजपा जदयू सिर्फ राजनीति में व्यस्त है और चुनाव करवाने पर आतुर है। बाढ़ के कारण Bihar के सोलह जिले के सतहत्तर दशमलव एक आठ लाख लोग हैं प्रभावित। Bihar में बाढ़ के कारण लगातार परेशानी बढ़ती जा रही है। सोलह जिलों के सतहत्तर लाख अठारह हजार सात सौ अट्ठासी लोग फिलहाल बाढ़ से बुरी तरीके से प्रभावित है। आपदा प्रबंधन विभाग की तरफ से जिसकी जानकारी साझा कर दी गई है। मिली जानकारी के अनुसार सीतामढ़ी, सिवान, सुपौल, किशनगंज, दरभंगा, मुजफ्फरपुर, गोपालगंज, पूर्वी चंपारण, पश्चिमी चंपारण, समस्तीपुर और मधुबनी, मधेपुरा के सोलह जिले के एक सौ सत्ताईस ब्लॉक में से बारह सौ इकहत्तर ब्लॉक बाढ़ की चपेट में है। हालांकि बाढ़ की चपेट में फिलहाल पांच लाख सैंतालीस हजार छह सौ चौसठ लोगों में से बारह हजार चार सौ उनासी लोगों के साथ राहत शिविरों में रखा गया है। वहीं बारिश के कारण विस्थापित लोगों को भोजन उपलब्ध कराने के लिए ग्यारह सौ इक्कीस सांप्रदायिक रसोई की व्यवस्था की गई है, जहां पर आठ लाख नब्बे हजार छह सौ चौदह से ज्यादा लोगों का भोजन करवाया जा रहा है। सबसे ज्यादा प्रभावित जिले की बात करें तो दरभंगा की हालत बेहद खराब है। सबसे ज्यादा पंद्रह ब्लॉक की दो पंचायतों के बीस लाख अंठावन हजार लोग बाढ़ से प्रभावित हैं। Bihar के बाढ़ प्रभावित जिलों में बचाव और राहत कार्यों के लिए एनडीआरएफ की टीम को भी लगाया गया है। भारत में कोविड 19 प्रभावितों की संख्या पहुंची 24 लाख के करीब। भारत में कोविड 19 प्रभावितों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार बीते 24 घंटे में सड़सठ हजार नए मामलों की पुष्टि की गई है, जिसके बाद प्रभावितों की कुल संख्या तेईस लाख छियानवे हजार छह सौ सैंतीस पर पहुंच गई है। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से साझा की गई जानकारी के अनुसार बीते चौबीस घंटे में नौ सौ बयालीस लोगों की जान जा चुकी है। वहीं कुल मिलाकर सैंतालीस हजार तैंतीस लोगों की जान जा चुकी है। वर्तमान में देश में सक्रिय मामलों की संख्या छह लाख तिरपन हजार छह सौ बाईस पर पहुंच गई है, जिनका उपचार फिलहाल अलग अलग अस्पतालों में करवाया जा रहा है। वहीं कोविड 19 से इस परीक्षा को सोलह लाख पंचानवे हजार छह सौ बयासी लोगों ने पास कर लिया है। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लिए श्रीलंका और यूएई को भारत में रखा है बैकअप के तौर पर। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के आयोजन को लेकर कई तरह के अटकलें लगाई जा रही हैं। हालांकि अभी एक साल के लिए टूर्नामेंट को पूरी तरीके से स्थगित कर दिया गया है। इस साल होने वाले टी ट्वेंटी विश्व कप कोविड 19 के माहौल को देखते हुए एक साल के लिए स्थगित कर दिया गया है। वहीं मीडिया हाउस की एक रिपोर्ट के अनुसार अगर कोविड 19 के कारण भारत में टूर्नामेंट नहीं हो पाता है तो श्रीलंका और यूएई में टी ट्वेंटी विश्व कप का आयोजन करवाया जा सकता है। आईसीसी ने पिछले सप्ताह पुष्टि की थी कि टी ट्वेंटी विश्व कप 2021 भारत में और 2022 में ऑस्ट्रेलिया में होगा। किसी भी वैश्विक टूर्नामेंट में बैकअप वेन्यू के लिए एक मानक प्रोटोकॉल होता है। रिपोर्ट के अनुसार आईसीसी टूर्नामेंट के लिए एक मानक प्रोटोकॉल के अनुसार ही होता है, लेकिन कोविड 19 को देखते हुए इस बार इसका अतिरिक्त महत्व है। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार कोविड 19 के बढ़ते प्रभाव को देखते हुए टी ट्वेंटी विश्व कप का आयोजन भारत से बाहर करवाया जाना चाहिए या नहीं? अपने जवाब हम कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Bihar की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।